बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। सेक्शन 12.3 और टाइटल है the dot product. Dot product compute कैसे करते हैं ये आप लोग ऑलरेडी जानते हैं कि अगर आपके पास एक वेक्टर ए है और जिसके कंपोनेंट हैं A one, A two, A three और एक वेक्टर बी है जिसके कंपोनेंट्स हैं B one, B two, B three, तो अगर इनका आपने Dot Product कंप्यूट करना है तो उसको नोट करते हैं A dot B, A vector है और बी भी वेक्टर है और आगे जो है इसके जो कंपोनेंट्स हैं, कंपोनेंट वाइज जो है ये इसका जो टर्म्स हैं उनका प्रोडक्ट ले लिया जाता है और उनको ऐड कर दिया जाता है। यानी A one multiplied by B one and A two multiplied by B two and A three multiplied by B three और इन सब का जो प्रोडक्ट ले लिया जाता है तो फिर जो है वो इनको ऐड कर लिया जाता है। तो ये चीज़ जो है ये आप पहले से जानते हैं। आप आगे एग्जांपल सॉल्व की है। अच्छा, ये नोटेशन जो है वो वेक्टर की एक ये स्टाइल है लिखने का, और दूसरा स्टाइल जो है वो वो भी आप जानते हैं कि आप उसके जो कोऑर्डिनेट एक्सेस हैं उनके यूनिट वेक्टर्स वैसे ही अंडरस्टूड है कि जो पहला कंपोनेंट है वो एक्स डायरेक्शन का है और दूसरा वाई डायरेक्शन में और तीसरा जो है वो जी डायरेक्शन में है। दूसरा ये है कि आप इस स्टाइल में भी लिख सकते हैं कि this A is equal to A one I plus A two J and plus A three K. तो ये आई जे के आप जानते हैं कि ये यूनिट वेक्टर है, तो ये भी स्टाइल है लिखने का। और इस तरह से ब्रैकेट में जैसे ये लिखा हुआ है बुक पे, तो ये भी स्टाइल है। तो अब अगर आपके पास ए वन ए टू एक वेक्टर है जिसके ये दो कंपोनेंट्स हैं और बी वन बी टू यानी ये दो डायमेंशंस का वेक्टर है ए वन ए टू और बी वन बी टू, और इनका आप Dot Product दरमियान में डॉट लगा हुआ है कंप्यूट करना चाहते हैं, तो फिर ये वही तरीका है कि पहले को पहले के साथ मल्टीप्लाई कर दें और दूसरे को दूसरे के साथ, और उनको फिर क्या कर दें दरमियान में ऐड ऐड सम वाला जो है वो साइन लगा दें, ऐड कर लें। तो अब ये जनरली लिखा हुआ था उसको जो है वो यहाँ पे आप फर्दर आप एग्जांपल नंबर वन में देख सकते हैं। टू फोर पहला वेक्टर है और थ्री कॉमा माइनस वन ये दूसरा वेक्टर है। तो फर्स्ट को फर्स्ट के साथ मल्टीप्लाई कर दिया, two multiplied by three and four multiplied by minus one add किया तो ये टू आ गया है। इसी तरह से आगे जो मज़ीद दो हैं उनको भी आप जो है वो फाइंड कर सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये एक नोटेशन है ब्रैकेट वाली वेक्टर की, और इन दो वेक्टर्स का जो है वो Dot Product कंप्यूट किया जा रहा है, और ये दूसरा जो है वो यूनिट वेक्टर्स की शक्ल में ये लिखा हुआ है। तो ये भी दो वेक्टर्स हैं, I plus two J minus three के पहला वेक्टर है और दूसरा वेक्टर में आई कंपोनेंट नहीं है, आप यूँ कह सकते हैं कि that is equal to zero i zero i plus two j minus k जो है ये वेक्टर लिखा जाएगा और दरमियान में डॉट लगा हुआ है तो फिर इसका ये मतलब है कि फ़र्स्ट को फ़र्स्ट के साथ, यानी इसका जो कोएफिशिएंट आई का वो वन है और दूसरे में जो है वो आई है ही नहीं तो उसका कोएफिशिएंट ज़ीरो है। तो one multiplied by zero and then two multiplied by this two j का जो कोएफिशिएंट है वो जे का कोएफिशिएंट और फिर के का कोएफिशिएंट को के के कोएफिशिएंट के साथ मल्टीप्लाई कर दें और ऐड कर दें तो जो आंसर आएगा that will be your output. आगे कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं के Dot Product की कि अगर आपके पास जो है वो Dot Product दो वेक्टर्स का, एक वेक्टर का अपने साथ ही Dot Product लिया जाए तो that will give you the magnitude square of the magnitude of that vector. और अगर दो वेक्टर्स हैं ए बी और तो फिर उनका जो Dot Product है that is commutative कि ए डॉट बी कंप्यूट करें या बी डॉट ए कंप्यूट करें, you will get the same output. और डिस्ट्रीब्यूटिव भी है कि अगर आपके पास तीन वेक्टर्स हैं ए बी सी और पहले आप दो वेक्टर्स को बी और सी को ऐड करते हैं और फिर तीसरे के साथ Dot Product लेते हैं, या फिर आप ये करते हैं कि पहले Dot Product ले लेते हैं ए का बी के साथ और फिर ए का सी के साथ और फिर आप बाद में ऐड कर लेते हैं, तो ये जो है ये दोनों चीज़ें जो है वो क्या होंगी, सेम होंगी। इसी तरह से स्केलर मल्टीप्लिकेशन है कि अगर आप ए वेक्टर को पहले किसी स्केलर सी के साथ मल्टीप्लाई करते हैं और फिर Dot Product लेते हैं, या फिर पहले Dot Product लेते हैं और आउटपुट को स्केलर के साथ मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो फिर वो कहता है कि output will be the same. और ये स्केलर जो है ये पहले वेक्टर के साथ भी आ, हो सकता है और ये दूसरे वेक्टर के साथ भी हो सकता है। यहाँ पे पहले वेक्टर के साथ है और यहाँ पे दूसरे वेक्टर के साथ है। और ज़ीरो वेक्टर के साथ किसी भी वेक्टर का Dot Product लेंगे तो आउटपुट will be zero. अच्छा, आगे इनका जो है वो ये जो प्रॉपर्टीज़ ऊपर बताई हैं उसमें से कुछ का जो है ये प्रूफ किया जा रहा है। करना चाहते हैं इसको पढ़ लें और नहीं करना चाहते तो मेरी तरफ से जो है वो ज़रूरी नहीं है, आप ना करना चाहें तो बेशक ना करें। उसके बाद ये एक फिगर वन एक बनाई हुई है और इसमें दो वेक्टर ए और बी जो है ये दिखाए जा रहे हैं। एक वेक्टर ए है, ओरिजिन ओ से ये स्टार्ट हो रहा है और ये जो रेड लाइन मैंने ये बनाई है इसके अलॉन्ग ये जा रहा है, तो ये ए वेक्टर है और दूसरा वेक्टर जो है ये बी है। अब इनको जो है वो दोनों के हेड्स को ज्वाइन किया है, यानी हेड टू टेल रूल अगर वो आप फॉलो करें तो फिर ये एडिशन ऑफ वेक्टर हो जाएगी और ये इस अरेंजमेंट के तहत ये क्या है, इनकी सब्ट्रैक्शन है।
इसको आप जो है वो देखना चाहें तो आप इसको ख़ुद से जो है इसकी अपनी अंडरस्टैंडिंग देख लें कि ये माइनस बी है तो कैसे है। बहरहाल ये ली उसने किस लिए है, आगे ये एक थ्योरम आ रहा है, इसमें ये क्या बता रहा है कि एक तो हमने पढ़ा है कि dot product A dot B आप कंप्यूट कर सकते हैं उस तरीके से जो अभी मैंने ऊपर बताया है। कैसे बताया था कि आपके पास दो वेक्टर्स हैं और उनके जो कंपोनेंट्स हैं उनको आपस में मल्टीप्लाई कर दें कोएफिशिएंट्स को और सबको ऐड कर दें, तो that will be the dot product. Example one अभी सॉल्व किया ना, एग्जांपल वन आप देख सकते हैं। दूसरा तरीका क्या है ए डॉट बी फाइंड करने का? दूसरा तरीका ये आप इसकी राइट हैंड साइड पे देख सकते हैं कि आप वो जो दो वेक्टर्स हैं ए और बी, तो पहले की मैग्नीट्यूड कैलकुलेट कर लें, दूसरे की मैग्नीट्यूड कैलकुलेट कर लें, और अगर आपको उन दोनों के दरमियान एंगल का भी पता है जो कि थीटा है, फॉर एग्जांपल वो पाई बाई फोर है, पाई बाई थ्री है, पाई बाई टू है, जितना भी है, अगर वो आपको नोन है तो फिर अगर आप इस इक्वेशन की, ये जो इक्वेशन जिसको मैं सर्कल कर रहा हूँ, इसके राइट हैंड साइड कंप्यूट कर लेते हैं, then you will get the dot product. तो Dot Product अब आप दो तरीकों से कैलकुलेट कर सकते हैं। अब आगे ये जो यही जो रिलेशन है, ये जो बनाया है जिसको ये मैंने सर्कल किया हुआ है, इसको आगे वो प्रूव कर रहा है। अब प्रूव करने के लिए वो लॉ ऑफ कोसाइंस का सहारा ले रहा है, और लॉ ऑफ कोसाइंस जो है वो उसने किसके ऊपर अप्लाई किया है, वो उसने इस फिगर, ये जो फिगर वन है इसके ऊपर उसने अप्लाई किया लॉ ऑफ कोसाइन, और आगे उसने इसको जो है वो इवेल्युएट किया है और प्रूव कर दिया है आखिर में कि आपके पास जो ए डॉट बी है वो एक्चुअली किस चीज़ के इक्वल है। यही जो ऊपर थ्योरम में दावा किया गया था कि आपके पास जो है वो Dot Product की जो है वो इस चीज़ के इक्वल है, यानी ए डॉट बी जो लेफ़्ट साइड पे है is equal to ये जो राइट हैंड साइड है ये कंप्यूट कर लें तो एक्चुअली आप ए डॉट बी फाइंड कर लेंगे। तो ये प्रूफ कर दिया उसने कि ऐसा है। प्रूफ सादा सा है, आप करना चाहें कर लें, ना करना चाहें तो ना करें, लेकिन ये रिलेशन जो ये हम बनाया है, प्रूफ नहीं किया है, ये डिफाइन किया है, थ्योरम हमने पढ़ा है अभी इसको, तो ये इम्पोर्टेंट है, ये आगे यूज़ होगा। अच्छा, अब इस रिलेशन को यूज़ करके एक और भी जो है वो काम लिया जाता है कि अगर आपके पास दो वेक्टर हैं ए और बी, ये आपके पास दो वेक्टर हैं, तो जाहिर है आप Dot Product इसका कंप्यूट कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? जैसे कि एग्जांपल वन में किया है। और दूसरा आप उनकी अलग-अलग से मैग्नीट्यूड भी कंप्यूट कर सकते हैं। और जब आप ये दो काम कर सकते हैं तो फिर आप यहाँ से थीटा की value, what is the, what is theta, that is angle between A and B. तो वो ये कहना चाह रहा है, आगे की लाइंस में आएगा कि अगर आप जो है वो थीटा यानी कि एंगल बिटवीन टू वेक्टर्स निकालना चाहते हैं तो आप Dot Product की हेल्प से जो है वो निकाल सकते हैं। तो what will be cos theta? Cos theta will be equal to ये जो uh, दो मैग्नीट्यूड ए और बी के साथ लगी हुई हैं इनको दूसरी साइड पे नीचे ले जाएं, तो ये आपके पास जो इधर रह जाएगा वो सिर्फ कॉस थीटा रह जाएगा। और फिर थीटा किस चीज़ के इक्वल होगा, आपको तो थीटा चाहिए एंगल, तो कॉस जो है वो दूसरी साइड पे जाके क्या हो जाएगा, कॉस इनवर्स हो जाएगा, कॉस इनवर्स हो जाएगा। तो ये आगे आपको जो है ये एक जगह पे जो है ये चीज़ नज़र आएगी कि Dot Product की जो है एप्लीकेशन ये क्रॉलरी आपके सामने डब्बे में नज़र आ रही है। वो कहता है if theta is the angle between the non zero vectors A and B then cos theta is equal to this one. क्या किया है, वही किया है, सिर्फ ए और बी की मैग्नीट्यूड उधर मल्टीप्लाई हो रहा था, इधर आके डिवाइड कर दिया। और फिर थीटा अगर आपने फाइंड आउट करना है तो आगे एग्जांपल में वो ये काम करवा भी रहा है। तो कैसे, वो कहता है find the angle between vector, एक वेक्टर ए है और दूसरा वेक्टर बी है, तो कर लें, ए की मैग्नीट्यूड फाइंड करें, बी की मैग्नीट्यूड फाइंड करें, ये आपको करनी आती है। और A dot B example one में कंप्यूट किया था, तो यहाँ पे इन वेक्टर्स के लिए जो यहाँ पे दिए जा रहे हैं ऊपर एग्जाम्पल में, ये इसको मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, ये आपको ये नज़र आ रहा होगा, इनको क्या कर लें, इनका Dot Product फाइंड कर लें। और उसके बाद आप ये अभी ये जो क्रॉलरी ऊपर आई है इसमें इनकी वैल्यूज़ पुट कर दें। ए डॉट बी जो है वो टू के इक्वल आया और ए और बी की अलग अलग मैग्नीट्यूड इनको मल्टीप्लाई करें, ये इसके इक्वल आया। Now theta is equal to cos inverse और ये 1.46 रेडियन, या फिर वो क्या कह रहा है कि ये 84 डिग्रीज हैं। अच्छा, अब अ, अगर दो वेक्टर जो हैं वो परपेंडिकुलर हैं तो या उसने यहाँ पे ये कहा है कि ऑर्थोगोनल है, two vectors A and B are orthogonal if and only if A dot B is equal to zero. अगर Dot Product दो वेक्टर्स का ज़ीरो है तो फिर दोनों वेक्टर जो हैं वो परपेंडिकुलर होंगे। और आप ये यहाँ पे एग्जांपल है, एक वेक्टर अब नाम नहीं दिया उसने, आप दे दें, ए नाम दे दें और फिर दूसरे को जो है वो बी नाम दे दें और यहाँ पे ए डॉट बी कंप्यूट करें तो फिर ये आपके सामने कंप्यूट हुआ हुआ नज़र आ रहा है। This is equal to zero. तो दो वेक्टर्स का Dot Product अगर ज़ीरो है तो वो परपेंडिकुलर हैं, या फिर उलट बात कर लें कि दो वेक्टर परपेंडिकुलर हैं तो फिर उनका Dot Product जो है वो क्या होगा, ज़ीरो होगा। और अगर वो पैरेलल हैं दोनों वेक्टर्स तो फिर क्या होगा, क्या था ए डॉट बी की जो अभी ऊपर थ्योरम में हमने पढ़ा था, that is equal to A magnitude, B magnitude and cos theta. तो कॉस थीटा कब वन होता है, जब थीटा ज़ीरो हो। थीटा ज़ीरो का क्या मतलब है कि ए और बी जो है वो एक दूसरे के पैरेलल हैं। तो अगर ए और बी जो है वो एक दूसरे के पैरेलल हैं तो फिर dot product will be equal to A magnitude multiplied by B magnitude. अच्छा, अब आगे आ जाएं direction angles and direction cosines. ये मैं यहाँ पे इसको थोड़ा एक्सप्लेन करूँगा और इसकी जो आगे जो फिज़िकल इंटरप्रिटेशन जो प्रॉपर है वो आपको इससे के बाद जो है वो नज़र आएगी। आपके पास एक वेक्टर है, ओरिजिन से ये एक बॉक्स में स्टार्ट हो रहा है और बॉक्स में डायगोनल से होता हुआ जो है ये सामने वाले फेस पे, ये जो ओरिजिन है ये आपका बैक फेस के ऊपर मौजूद है डब्बे के, और ये जो टिप है इसकी वेक्टर की ये फ्रंट फेस के ऊपर मौजूद है। तो अब अगर आप इस ओरिजिन से स्टार्ट करते हैं और इस टिप तक आना चाहते हैं तो इसका क्या तरीका है कि आप पहले A one X direct sorry X direction में आप जितना मतलूबा फासला है वो तय करें, फिर आप वाई डायरेक्शन में मतलूबा फासला तय करें और फिर आप जी डायरेक्शन में मतलूबा फासला तय करें। तो एक्चुअली आपने उसके कंपोनेंट्स ए वन, ए टू और ए थ्री आपने फाइंड कर लिए हैं। तो ये बातें हम ऑलरेडी जो है वो कर चुके हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर हम इस वेक्टर का, ये जो रेड कलर के साथ आपको नज़र आ रहा है, अगर हम इसका जो है वो एंगल लेना चाहते हैं कि एक्स एक्सिस के साथ उसका क्या एंगल है, अब वाई एक्सिस के साथ, अब एक्स एक्सिस आपके पास ये नज़र आ रहा है तो इसके साथ उसने इस वेक्टर का एंगल जो है ये अल्फ़ा लिया हुआ है, रेड कलर की जो ये एरो आ रहा है, तो यहाँ तक उसने अल्फ़ा लिया है। वाई एक्सिस के साथ जो एंगल है वो उसने बीटा लिया है और जी एक्सिस के साथ जो इसका एंगल है वो उसने क्या लिया है, गैमा लिया है। अब इनको जो है वो ये जो डायरेक्शन कोसाइंस हैं इनको फाइंड कैसे करना है, तो वो क्या कह रहा है, वो ये कह रहा है कि आप क्या करें कि ए वेक्टर तो ए जो है वो तो वेक्टर हो गया जो वो खुद था जिसकी हम बात कर रहे हैं, और आई जो है ये यूनिट वेक्टर है along the direction x axis, और आप इसकी जो है वो Dot Product की मदद से, अब दो वेक्टर्स हो गए ना, कौन कौन से दो वेक्टर्स हो गए, एक वेक्टर ए है और दूसरा क्या है आई है, तो इन दोनों का क्या कर लें, Dot Product वाली डेफिनेशन अप्लाई करके उन दोनों के दरमियान एंगल फाइंड कर लें। तो जैसे अभी पीछे एग्जाम्पल में किया है वो यही तो किया है कि मैग्नीट्यूड ऑफ ए और यानी ए डॉट I ये आप कंप्यूट कर लें और फिर इनकी मैग्नीट्यूड से इसको डिवाइड कर दें तो कॉस अल्फा आ जाएगा, which is equal to A one divided by A magnitude. अब ये ए वन के इक्वल क्यों आया है, क्योंकि आपके पास जो ए वेक्टर है that is equal to, अब इसके जो कंपोनेंट्स हैं ए वन, ए टू और ए थ्री हैं, और जो यूनिट वेक्टर है आई, इसके कंपोनेंट्स क्या हैं, ये है वन, ज़ीरो एंड ज़ीरो। तो जब आप Dot Product लेंगे तो ए वन जो है वो वन के साथ मल्टीप्लाई होगा, पहला पहले के साथ मल्टीप्लाई होगा, बाकी ए टू ए थ्री जो है वो मल्टीप्लाई होंगे तो वो ज़ीरो हैं आगे, तो लिहाजा ये दोनों वैनिश हो जाएंगे, तो सिर्फ ए वन रह जाएगा। तो इसलिए आपको यहाँ पे जो है वो एक्सक्यूज़ मी, तो यहाँ पे आपको इसलिए फिर जब ए डॉट I compute करेंगे तो ए वन नज़र आएगा। तो सिमिलरली जो है वो काज बीटा और जो काज गैमा है वो भी आप इसका जो है वो फाइंड कर सकते हैं। और इसके साथ एक उसने एक और रिज़ल्ट उसने कहा है कि आप ये जो डायरेक्शन कोसाइंस आपने निकाले हैं इनको स्क्वेयर्स करके ऐड कर दें तो ये वन आएगा। तो आप ये कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है। इसका स्क्वायर लें और ये जो मैंने सर्कल किया दूसरा इसका स्क्वायर लें और इनका स्क्वायर लें, इन सब का स्क्वायर लें तो आपके पास जो है वो आ, क्या आ जाएगा यहाँ से स्क्वायर, ए वन का स्क्वायर ओवर ए मैग्नीट्यूड का स्क्वायर प्लस ए टू का स्क्वायर डिवाइडेड बाई ए मैग्नीट्यूड का स्क्वायर प्लस ए थ्री का square divided by A magnitude का स्क्वायर। तो एलसीएम ले लें, एलसीएम लेने से ये कंबाइन हो जाएगा, ऊपर जो है वो A one square plus A two square इस तरह से आ जाएगा, A one square plus A two square plus A three square और डिवाइडेड बाई हो जाएगा ए मैग्नीट्यूड का स्क्वायर। तो ये ऊपर वाली चीज़ और नीचे वाली चीज़ जो है वो सेम है, तो लिहाजा कैंसिल हो जाएगी, आंसर जो है वो वन आ जाएगा।
तो एग्जांपल नंबर फाइव ये ये भी डायरेक्शन कोसाइंस ही कंप्यूट किए गए हैं, करना चाहें तो कर लें। आगे है प्रोजेक्शंस। ये असल जो है Dot Product की जो ग्राफिकल इंटरप्रिटेशन है वो आपको यहाँ पे मिलेगी। तो एक्चुअली डेफिनेशन को पकड़ें, डेफिनेशन क्या है Dot Product की? डेफिनेशन ये है कि अगर आपके पास ए और बी दो वेक्टर्स हैं तो उनका dot product <clears throat> will be equal to पहले वेक्टर की मैग्नीट्यूड, दूसरे वेक्टर की magnitude and cos of the angle between them. थोड़ी देर के लिए आप ये करें <clears throat> जैसे उसने किया है कि आप ए की मैग्नीट्यूड को अलग कर लें और कॉस थीटा को जो है वो ब्रैकेट में बी मैग्नीट्यूड के साथ लिख दें। तीन चीज़ों का प्रोडक्ट है ना, लिख सकते हैं। यानी ए भी कोई नंबर है, ए मैग्नीट्यूड, बी मैग्नीट्यूड भी कोई नंबर है और कॉस थीटा भी कोई नंबर है, तो तीन चीज़ों का प्रोडक्ट है। तो आप चाहे किसी भी अरेंजमेंट के साथ इन तीनों को प्रोडक्ट ले सकते हैं। तो हम ये थोड़ी देर के लिए फ़र्ज़ करते हैं कि हम ब्रैकेट वाला जो है इनका प्रोडक्ट पहले लेते हैं, यानी बी कॉस थीटा को अलग कर लें और ए की जो मैग्नीट्यूड है उसको अलग कर दें। अब देखें बी कॉस थीटा आपको क्या दे रहा है, इधर ग्राफ में आ जाए। आपके पास ए एक वेक्टर है, ये जो रेड कलर के साथ नज़र आ रहा है, मैंने इसको हाईलाइट किया। अच्छा, और बी जो है वो कौन सा वेक्टर है? Sorry excuse me, A vector जो है ये ग्रीन कलर वाला है, uh, जो कि ये यहाँ से uh, बना हुआ नज़र आ रहा है, मैं इसको मिटा देता हूँ। तो ग्रीन कलर वाला जो ये एरो नज़र आ रहा है आपको, ये वेक्टर ए है, और ये आपके पास जो ब्लू कलर वाला है जिसको मैंने ओवरराइट किया है, this is vector B. अब बी कॉस थीटा क्या होता है? फॉर एग्जांपल मैं इसको जो है वो ज़रा आपको, आपको आइडिया है इस चीज़ का कि आपके पास ये कोई एक वेक्टर है, तो आप इसके अगर दो कंपोनेंट्स फाइंड करते हैं तो कंपोनेंट कैसे फाइंड करते हैं? अगर ये एंगल जो है ये एक्स एक्सिस के साथ ये एक्स एक्सिस है, आपके पास ये थीटा है, तो आ, ये वेक्टर फॉर एग्जांपल ए है, या चलें बी है, बी ले लें, बी लेना चाहते हैं तो बी ले लें कि आपके पास बी है, तो फिर जो ये वाला एक्स कंपोनेंट है ये क्या होता है? ये है बी कॉस थीटा, ये क्या है? B cos theta. और ये जो वर्टिकल कंपोनेंट है ये क्या है? ये है बी साइन थीटा।
मैट्रिक्स से ये हम जो है ये इसको करते आ रहे हैं, यानी आप इसको चलें यूँ भी कह लें थोड़ी देर के लिए, मैं इसको दोबारा बनाता हूँ। आपके पास ये एक वेक्टर है और बी, मैं कहता हूँ कि इसकी जो एक्स डायरेक्शन में जो लेंथ है ये यहाँ से लेके यहाँ तक वाली, फॉर एग्जांपल मैं इसका नाम एक्स दे देता हूँ और इसका नाम मैं वर्टिकल जो हाइट है इसका वाई दे देता हूँ, और ये एंगल जो है ये यहाँ पे थीटा है। तो what will be the value of x? तो ज़ाहिर है फ़ौरन आप क्या करेंगे, फ़ौरन आप रेशो लेंगे कॉस थीटा, और आप क्या कहेंगे कि cos theta this is equal to base divided by जो हाइपोटेनियस है, तो आप कहेंगे this is equal to x over b. और फिर जब एक्स चाहिए आप तो आप क्या कहेंगे, what will be the value of x, b को दूसरी तरफ ले जाएंगे, यहाँ से हटा देंगे, तो आप कहेंगे कि x is equal to b cos theta. तो अब आ, आ, हम यहाँ से बताना क्या चाह रहा हूँ, बताना मैं ये चाह रहा हूँ कि what is the meaning of b cos theta in this graph. तो b b cos theta actually इसका एक्स कंपोनेंट है, यानी बी एक वेक्टर है और उसका एक्स कंपोनेंट जो है वो क्या है, बी कॉस थीटा है। तो यहाँ से हम फिर ये बात कर सकते हैं, तो यहाँ से हम ये बात कर सकते हैं कि अगर हमारे पास ये वेक्टर बी है तो बी कॉस थीटा जो कि अभी हमने यहाँ पे साइड पे ये देखा है, अलग ब्रैकेट में इसको निकाला है, तो b cos theta actually what will be b cos theta. तो हम ये कहेंगे कि आप इसका जो है वो दो कंपोनेंट्स ले लें, और यानी कंपोनेंट्स कैसे लेंगे, ज़ाहिर है परपेंडिकुलर गिराएंगे यहाँ पे, ये जैसे गिरा हुआ है परपेंडिकुलर, और इसके दो कंपोनेंट्स हो जाएंगे, एक हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट हो जाएगा और दूसरा जो है वो कौन सा हो जाएगा, वर्टिकल कंपोनेंट हो जाएगा। तो इनमें से जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है वो क्या हो जाएगा, बी कॉस थीटा। तो ये बी कॉस थीटा जो है वो आ, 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 यानी, और ये जो वर्टिकल कंपोनेंट है ये क्या हो जाएगा, बी साइन थीटा। तो बी कॉस थीटा एक्चुअली क्या है कि ये मैं इसको हाईलाइट कर रहा हूँ, रेड वेक्टर जो बना हुआ था, सिर्फ इतना पोर्शन जो है ये बी कॉस थीटा है। तो फिर हम यहाँ से ये क्या बात कर सकते हैं, फिर हम हम ये बात कर सकते हैं कि ये जो बी कॉस थीटा है, क्या चीज़, B cos theta, this is the component of B, this B, this is the component of B in the direction of, अब ये डायरेक्शन कौन सी है, हम, जाहिर है पहले हम एक्स एक्सिस की बात कर रहे थे, अब ये डायरेक्शन ए की है। इस वक्त चूंकि हम एक्स एक्सिस की बात नहीं कर रहे बल्कि ये डायरेक्शन ए की है, तो हम ये कहेंगे कि ये ए है। तो अब हम इसको जो है वो फिर डिफाइन करना चाहें Dot Product को, तो हम फिर क्या कहेंगे कि A dot B, A dot B is equal to, ये मैं इसको दोबारा वो करता हूँ कि A dot B this is equal to the product of what, magnitude of A यानी ए की magnitude and the project and the component of B along the direction of A. क्या चीज़, दोबारा बोलता हूँ कि Dot Product जो है वो क्या चीज़ है, A dot B this is equal to magnitude of A multiplied by component of B in the direction of A. ठीक है, तो अब अगर आप इस बात को समझ लेते हैं, अब आप अपने सामने जो है वो वीडियो को इस वक्त पॉज करके आप अपने पास, आपके पास किताब जो है वो हार्ड फॉर्म में मौजूद है, इस चीज़ को अंडरस्टैंड करें, तो यहाँ से फिर आपको ये इन चीज़ों की भी समझ आएगी डायरेक्शन साइंस की, कि एक्चुअली आपने ये जो ए डॉट आई कंप्यूट किया है तो आपने क्या किया है, आपने कहा है कि दिस इज़ इक्वल टू, यानी, अ, अगर आप इसको, अ, इस तरह से लिखें कि ए डॉट आई यानी ए और आई का product, this is equal to, A magnitude into, या इसको यूँ लिखने के बजाय आप यूँ लिखें आई मैग्नीट्यूड, आई पहले ले लें क्योंकि Dot Product कम्यूटेटिव है, आगे पीछे ले सकते हैं, मसला नहीं है, into A magnitude into cos of the angle between them. तो अब आप ये देख सकते हैं कि ये, अ, इसको अगर हम उसी डेफिनेशन के तहत अगर हम बात करें तो हम क्या कहेंगे, हम कहेंगे कि, अ, अ, product of I and projection of A in the direction of I, projection of A in the direction of I. तो यहाँ पे जो है वो फिर हम जो है वो इसकी बात करेंगे कि प्रोजेक्शन का मतलब आप जो है वो कंपोनेंट ही लेंगे, जैसे मैंने ये नीचे भी आपको बना के दिखाया था। ये प्रोजेक्शन, ये जो रेड लाइन एरो है यही प्रोजेक्शन है और इसी को ही हम कहेंगे कि this is, uh, um, component in the direction of A.
आगे फिर इसको ये मैनिपुलेट किया, इसको ऊपर वाली इक्वेशन को रीअरेंज करें तो इसको इस तरह से लिखा जा सकता है। अब ये डिपेंड करता है कि हमारे नोन क्या हैं, अननोन क्या हैं। उसके बाद है स्केलर प्रोजेक्शन। अब ये प्रोजेक्शन जो है वो scalar projection of B on to A, तो फिर क्या है component of B, this is equal to A dot B divided by A magnitude. और ये एक्चुअली ये जो अभी रीअरेंज किया है, ये इसको मैं दोबारा ये क्लियर करके दिखाता हूँ कि ये बी कॉस थीटा क्या था, this was projection of B in the direction of A या component of B in the direction of A. तो इसको हम क्या कहेंगे, component of B in the direction of A. तो इस फार्मूले को यूज़ करके हम किसी एक वेक्टर की प्रोजेक्शन दूसरे वेक्टर की डायरेक्शन में फाइंड कर सकते हैं, तो उसके लिए ये फार्मूला है। तो कंपोनेंट ऑफ या projection of some vector in the direction of other vector, तो उसका फार्मूला क्या है, ये जो मैंने आखिरी सर्कल में हाईलाइट कर रहा हूँ ये है। और ये नीचे डब्बे में फिर उन्होंने इसी चीज़ को जो है वो दोबारा से ये किया है कि ज़ाहिर है ये ए मैग्नीट्यूड इसमें ये जो नज़र आ रही है, ये मैं दोबारा इसको ये कर रहा हूँ, तो ये स्केलर है, इसको आप बाहर लिख सकते हैं, इसको आप रीअरेंज करके इस शक्ल में भी लिख सकते हैं जो कि डब्बे में लिखी हुई है। तो scalar projection of B on to A, तो फिर आप इसको लिखें बी कॉस थीटा, या फिर आप लिख दें जी component of B in the direction of A, ये नीचे छोटा सा ए लगा हुआ है, कम सी ओ एम पी और साथ ए लगा हुआ है, तो इसका ये मतलब है कि component in the direction of A और किसका, वेक्टर बी का। वो कहता है कि इस तरीके से कंप्यूट कर लें जो कि यहाँ पे ऊपर बताया है, ये उसकी नोटेशंस हैं। और ये उसकी कौन सी फॉर्म है, ये स्केलर फॉर्म है। और अगर वेक्टर फॉर्म में आप लेना चाहते हैं, क्योंकि आप जब आप ये इसको कंप्यूट करेंगे तो this will be a number, ये वेक्टर नहीं होगा। ए डॉट बी एक नंबर होगा और ए मैग्नीट्यूड ये भी नंबर होगा, और दो नंबर्स का रेशो लेंगे तो वो भी नंबर ही होगा। तो vector projection of B on to A, तो ये वैसे ही रहेगा जैसे ये ऊपर था स्केलर, ये उसकी मैग्नीट्यूड बनेगी। और डायरेक्शन के लिए जो है वो ये चूँकि in the direction of A करना है तो ये इससे यूनिट वेक्टर निकाल लिया, ए का यूनिट वेक्टर, यानी ए वेक्टर है और ए की मैग्नीट्यूड से आप उसको डिवाइड कर दें तो फिर ये आपके पास यूनिट वेक्टर आ जाएगा। तो यूनिट वेक्टर के साथ लगा देने से आपका जो है वो सिर्फ और सिर्फ फ़र्क क्या पड़ेगा, फ़र्क सिर्फ ये पड़ेगा कि उसकी डायरेक्शन साथ जो है वो असाइन हो जाएगी, तो फिर ये वेक्टर प्रोजेक्शन हो जाएगी। मैग्नीट्यूड दोनों सूरतों में ज़ाहिर है वो सेम होगी। तो आगे है एग्जांपल नंबर सिक्स, इसको आप सॉल्व करें, ज़ाहिर है ऊपर समझा दिया वही चीज़ है। आगे फिर एग्जांपल नंबर सेवन है, इसमें एक ट्राली को खींचना है और ट्राली ने जो उसमें वो कहता है कि जी वर्क डन फाइंड करें डब्ल्यू। तो डब्ल्यू फाइंड करने के लिए फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, ये दो वेक्टर हैं फोर्स और डिस्प्लेसमेंट, तो इनकी जो है वो Dot Product फाइंड किया जाता है। अगर आप जो है वो ट्राली, ये मैं ग्राफ बना हुआ है, मैं इसको ज़रा जूम करता हूँ, ट्राली में मूव करना है सड़क के ऊपर, उसकी डायरेक्शन ये है, और अगर आप फोर्स भी इसी डायरेक्शन में लगाते हैं तो ठीक है, work done will be maximum, क्योंकि दोनों के दरमियान में एंगल जो है वो क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। ज़ीरो एंगल होगा तो फिर कास ज़ीरो जो है वो वन होता है, यानी A dot B is equal to A magnitude B magnitude और कॉज ऑफ ज़ीरो हो जाएगा साथ में। तो कॉस ज़ीरो मतलब मैक्सिमम जो है वो वैल्यू कॉस ज़ीरो की होती है, वो वन होती है, तो लिहाजा ये उनका प्रोडक्ट आ जाएगा मैग्नीट्यूड का। लेकिन अगर आपने ट्राली को धकेलना है इस डायरेक्शन में जैसे ये नज़र आ रही है, और फोर्स की डायरेक्शन जो है वो उसके 35 डिग्री उसके साथ है, ये सेटअप यहाँ पे ये बना हुआ नीचे दिखा रहा है, तो फिर Dot Product की जो डेफिनेशन है वो अप्लाई कर दें। वो अप्लाई कर देंगे तो एग्जांपल नंबर सेवन में आपको वर्क डन जो है वो कैलकुलेट हुआ हुआ मिल जाएगा। इसी तरह से एग्जांपल नंबर एट में, और फिर एक्सरसाइज, और एक्सरसाइज में आ, मैं वही बात करूँगा कि जो हमने पढ़ा है, जो रिलेटेड है, वो सारे के सारे क्वेश्चंस आपने करने हैं जितने मैक्सिमम हो सके। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह।